दोस्तों यहाँ पे खबर आई है कि मास्टर कार्ड का जो बैन है उसे हटा दिया गया है और यहाँ पे अगर ये इंडिया में मास्टर कार्ड फिर से अगर आ रहा है तो आपके लिए क्या बेनिफिट है और क्या आपको Credit Card मिलना और आसान हो जाएगा कि नहीं होगा। आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि मास्टर कार्ड का रिटर्न आने से कितने सारे आपको बेनिफिट मिल सकते हैं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों यहाँ पे RBI ने फिर से जो है मास्टर कार्ड का जो बैन है उसे हटाकर इंडिया में लाने के लिए जो है आप फिर से बैंक इसे लाएंगे। बट यहाँ पे काफ़ी लोग जो है अपने मन में तरह तरह के सवाल सोच रहे हैं कि कैसे हमारा बेनिफिट होगा और मास्टर कार्ड का जो Credit Card है, डेबिट कार्ड है, मेरे पास पहले से है, काफ़ी लोग के पास है और लोग सोचते हैं कि आखिरकार वीज़ा और मास्टर कार्ड और रुपे कार्ड में हमें क्या अंतर देखने को मिलेगा और मास्टर कार्ड का रिटर्न आने से आप लोगों को क्या फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग ने देखा कि कुछ प्रॉब्लम जैसे कि डेटा को लेकर कुछ ऐसे लीक सामने आए थे तो RBI ने मास्टर कार्ड को रोक लगा दिया था, बट फिर से इसे इंडिया में रिटर्न जो है आने का परमिशन हो रहा है। अब यहाँ पे इसमें सबसे बड़ा बेनिफिट कस्टमर को ये होगा कि जो बैंक जैसे कि आरबीएल बैंक, आपने देखा होगा कि आरबीएल बैंक जो है मास्टर कार्ड को दिया करता था, वीज़ा कार्ड का जो है आरबीएल बैंक कोई Credit Card इशू नहीं किया करता था। बाद में आरबीएल बैंक ने इस नियम को चेंज करके अपने कार्ड को वीज़ा कार्ड में लाना चालू कर दिया। अब यहाँ पे अब दिमाग लगाइए कि बैंकों के पास जो है अभी के लिए दो नेटवर्क थे, वीज़ा और रुपे, मास्टर कार्ड नेटवर्क नहीं था। अब जब मास्टर कार्ड का नेटवर्क आ गया तो काफ़ी ऐसे कस्टमर हैं जिन्हें मास्टर कार्ड ही पसंद है और काफ़ी ऐसे कस्टमर हैं जिनको वीज़ा कार्ड पसंद है और काफ़ी ऐसे हैं जिनको रुपे, वीज़ा, मास्टर कार्ड कोई भी नेटवर्क मिल जाए उससे कोई मतलब नहीं है। दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटी की बात करूँ तो मास्टर और वीज़ा कार्ड की सिक्योरिटी काफ़ी हद तक अपने आप में स्टैंडर्ड लेवल की है। बट यहाँ पे ये जो मास्टर कार्ड आने का बेनिफिट क्या आपको मिलेगा ये थोड़ा आप लोग जान लीजिए। दोस्तों जब भी आपको अगर मास्टर कार्ड बैंक देता है, आप एक एक्सप्लेन कर रहा हूं आपके लिए, अगर मान लो बैंक जो है वीजा कार्ड को आपको दे रहा है, आप सोचिए कि अगर वीजा कार्ड के एक लाख कस्टमर हैं, मैं ओनली एक्सप्लेन कर रहा हूं, अब अगर मान लो वीज़ा कार्ड के एक लाख प्लस कस्टमर हैं और मास्टर कार्ड के कस्टमर पचास हज़ार है, तो जो मास्टर कार्ड के कस्टमर हैं वो अगर उनको ओनली मास्टर कार्ड ही चाहिए तो वो वीज़ा कार्ड में जल्दी नहीं जाएंगे। अगर उनके पास मास्टर कार्ड है, अगर वो कार्ड वो फिर से वो रिप्लेस करवा के वो मास्टर कार्ड ही बैंक को देगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोग मेरा एक कार्ड देख सकते हो, जब मेरे कार्ड का एक्सपायरी पूरा हुआ तो बैंक ने मुझे फिर से मास्टर कार्ड ही दिया, जब RBI ने रोक लगाया था। तो जिन लोगों का वीज़ा मास्टर कार्ड था उसे बैंक फिर से मास्टर कार्ड ही दिया। यकीन मानिए ये बिल्कुल राइट बात है। तो यहाँ पे जो लोग बैठे थे ओनली मास्टर कार्ड के लिए, अब उनको जो है बैंक दो भागों में डिवाइड कर देगा। इससे क्या है कि जो कस्टमर का कार्ड अधिक डिक्लाइन होता था, सब कुछ अगर मान लो सिविल सही है, रिकॉर्ड सही है, तो ये जो डिक्लाइन होने का जो चांसेस हैं शायद थोड़ा कम हो जाए। और आप लोगों को मास्टर कार्ड नेटवर्क आने की वजह से काफ़ी हद तक लोगों को कार्ड मिल सकता है। बट यहाँ पे कुछ बैंक के ऐसे हैं जो प्री अप्रूव मास्टर कार्ड लोग Credit Card देते थे, तो अब प्री अप्रूव का जो सिस्टम था वो वीज़ा कार्ड में चला गया। अब फिर से आप लोगों को प्री अप्रूव ऑफर देखने को अधिक मिल सकता है और यहाँ पे उसमें आपको मास्टर नेटवर्क कार्ड जो है बैंक दे सकता है। तो यहाँ पे आप लोग को सिर्फ दो काम करना है। अगर आपको कार्ड आसानी से प्राप्त करना है, आपका कार्ड डिक्लाइन ना हो, तो आपको मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ अपना ट्रिक। आप जो है जितना हो सके पहले से अब थोड़ा गलती कम करो, आपको हंड्रेड परसेंट कार्ड मिलने का उम्मीद रहेगा। क्योंकि यहाँ पे आपने देखा कि आज से करीबन RBI ने जब बैन लगाया था उसके पहले काफ़ी लोगों के पास मास्टर कार्ड है। आप, मैं आपको बता दूं काफ़ी सारे मेरे पास डिटेल्स रिव्यू लोगों के आए थे। तो जब से ये RBI रोक लगाया तो इसमें बैंक वीज़ा कार्ड को देना चालू किया, बट जो प्री अप्रूव ऑफर और जो मिल रहे थे लोगों को बड़े आसानी से Credit Card, वो थोड़ा कम हो गया था। बट अब आप लोगों को बेनिफिट मिल सकता है। बट जितना हो सके अपना रिकॉर्ड बनाओ, गलतियां मत करो, थोड़ा सिविल को मेंटेनेंस करो, आपको हंड्रेड परसेंट कार्ड मिलेगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। तो आप समझ चुके होंगे मास्टर कार्ड अपने इंडिया में आने से ये सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। आप दिमाग लगाइए, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि मास्टर कार्ड और वीज़ा कार्ड में क्या ऐसी खास बात है। बाकी रुपे कार्ड तो इंडियन के लिए बना है, बाकी यहाँ पे नेटवर्क के मामले में तो यहाँ पे वीज़ा और मास्टर कार्ड आगे है ही। आने वाले समय में मुझे लगता है कि सबके पास रुपे कार्ड ही रहेगा।